Hello friends, welcome in Law Guru channel. मैं जितेंद्र कुमार सिंह आज बात करेंगे टॉप टेन current affairs की। दोस्तों आज तारीख हो गया 13 Jun 2020 और आज बहुत सारे इंपॉर्टेंट current affairs निकल के आ रहे हैं। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं, पीडीएफ भी अवेलेबल है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का current affairs. हाल ही में अर्पित पॉड का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? यह है भारतीय वायुसेना के द्वारा अर्पित पॉड का निर्माण किया गया है। अर्पित पॉड का फुल फॉर्म होता है airborne rescue pod for isolated transportation. भारतीय वायुसेना ने अर्पित पॉड का डिजाइन विकास किया है, निर्माण किया है। पॉड का उपयोग गंभीर रूप से बीमार रोगियों की निकासी के लिए किया जा सकता है जो कोविड नाइन्टीन जैसे महामारियों से संक्रमित हैं। आप पिक्चर देख सकते हैं। इसी के अंतर्गत जो ये आप देख रहे हैं, इसमें क्या किया गया, आइसोलेट करने का सिस्टम किया गया है, airborne rescue pod for isolated transportation, और इसको डिजाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चरिंग जो किया गया है इंडियन एयरफोर्स के द्वारा किया गया है। जो कोविड नाइन्टीन महामारी से जो भी व्यक्ति संक्रमित हैं उनको रेस्क्यू किया जा सकता है। नेक्स्ट, फसाई के खाद्य सुरक्षा सूचकांक में किस राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? यह है गुजरात राज्य। गुजरात राज्य ने फसाई के खाद्य सुरक्षा सूचकांक के फर्स्ट पोजीशन प्राप्त किया है। ठीक है दोस्तों, और सेकंड पोजीशन पे है तमिलनाडु, थर्ड पोजीशन पे है महाराष्ट्र। फसाई के चेयरपर्सन कौन है? मिसेस रीता टियाटियो। सीईओ कौन है? अरुण सिंघाल। एंड फसाई का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। आप ये ग्राफ देख सकते हैं। ये जो है फसाई का फुल फॉर्म क्या होता है? Food safety and standard authority of India. ठीक है दोस्तों, फर्स्ट पोजीशन पे है गुजरात है, सेकंड पे तमिलनाडु, थर्ड पे महाराष्ट्र। और स्मॉल स्टेट के अंदर की बात करें तो गोवा जो है फर्स्ट पोजीशन पे है, सेकंड पे मणिपुर, थर्ड पे मेघालय। यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो चंडीगढ़ फर्स्ट पे, दिल्ली सेकंड और अंडमान आइलैंड थर्ड पे। नेक्स्ट, कोरोना वायरस से कोरोना वायरस के रोगियों के लिए भारत की प्रथम स्वदेशी किफ़ायती वायरलेस शारीरिक मानक निगरानी प्रणाली का नाम क्या है? यह है कोविड बीप, नाम दिया गया है कोविड बीप। ठीक है दोस्तों, ये पूर्ण रूप से स्वदेशी है, इसका प्रयोग किया जा रहा है। कोविड बीप कोविड नाइन्टीन के रोगियों के लिए भारत की प्रथम स्वदेशी किफ़ायती वायरलेस शारीरिक मानक निगरानी प्रणाली है। यह उपकरण भारत में विकसित पहली स्वदेशी प्रणाली है।
नेक्स्ट, किस शहर को उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया है? दोस्तों कुछ दिन, कुछ मंथ पहले यानी कि मार्च में ये किया गया था कि ग्रीष्म ऋतु के लिए दूसरा कैपिटल सिलेक्शन किया गया है, यह है गैरसैंण। गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि winter capital of Uttarakhand is Dehradun and summer capital of Uttarakhand is Gairsain. आप भारत का मैप देख सकते हैं। मैप के अंदर जो ये, ये जो है हो गया आपका उत्तराखंड। उत्तराखंड का यहाँ पे अलग से मैप दिया गया है। और उत्तराखंड का सीएम कौन है? उत्तराखंड का सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत। नेक्स्ट, इनमें से किस राज्य के मुख्यमंत्री जगत मोहन रेड्डी ने हाल ही में पहला ऑनलाइन कचरा विनिमय कार्यक्रम शुरू किया है? यह है आंध्र प्रदेश राज्य ने ऑनलाइन कचरा विनिमय कार्यक्रम शुरू किया है। इसके तहत जहरीले कचरे के सुरक्षित निपटान और जहरीले कचरे को पुनर्चक्रण और दोबारा उपयोग को बढ़ावा दिया जाना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, सेबी ने किस bank के संस्थापक राणा कपूर को प्रमोटर के तौर पर हटा दिया है? यह है यस bank. यस bank के संस्थापक राणा कपूर को प्रमोटर के रूप तौर पे हटा दिया गया है। नेक्स्ट, एप्पल 1.5 ट्रिलियन डॉलर के मार्केट कैप पर पहुंचने वाली अमेरिकी की कौन सी कंपनी बन गई है? यह है प्रथम कंपनी बन गई है एप्पल 1.5 ट्रिलियन डॉलर के मार्केट कैप पर पहुंचने वाली अमेरिकी की फर्स्ट कंपनी बन गई है। नेक्स्ट, निम्न में से किस देश की 90 वर्षीय हमाको मोरी ने रोजाना 3 से 4 घंटे वीडियो गेम खेलकर अपना नाम ओल्डेस्ट गेमिंग यूट्यूबर पर Guinness book of world record के नाम दर्ज कराया है? ये है, आप नाम देख रहे हैं यहाँ पे 90 वर्षीय हमाको मोरी ने यूट्यूब पे ऑनलाइन वीडियो गेमिंग खेलते हुए इन्होंने एक अपना नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड में Guinness book of world record में नाम दर्ज कराया है। और ये किस फील्ड में दर्ज करवाई हैं? Oldest gaming YouTuber.
जापान की नब्बे वर्षीय हमाको मोरी ने रोजाना तीन से चार घंटे वीडियो गेम खेलकर अपना नाम ओल्डेस्ट गेमिंग यूट्यूबर पर Guinness book of world record के नाम दर्ज कराया है। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ इक्यासी में बच्चों को वीडियो गेम खेलते हुए देखकर उनकी इसमें रुचि जागी। नेक्स्ट, आप ये पिक्चर देख सकते हैं, ये ग्रीनिज बुक का जो नाम ऐड हुआ है इस पर लिखा हुआ है, यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं, वर्ल्ड रिकॉर्ड गिनीज। ठीक है दोस्तों, इनको ग्रीनिज इनको Guinness book of world record में नाम ऐड किया गया है। सबसे ज़्यादा उम्र की ये महिला हैं जो तीन से चार घंटा गेम खेलती हैं। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने बी एस सिक्स वाहनों के लिए नया दिशा निर्देश जारी करते हुए कितने सेंटीमीटर का रंग, हरे रंग का स्टिकर लगाने को कहा है? एक सेंटीमीटर का हरे रंग का स्टिकर लगाने को कहा गया है। ये जो है एक अक्टूबर 2020 से लागू किया जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से किस ई कॉमर्स कंपनी ने स्कूल के बच्चों के लिए school for home store launch किया है? अमेजन। अमेजन ई कंपनी ने स्कूल के बच्चों के लिए school for home store launch किया है। इसके अंतर्गत बच्चों के स्कूल में जो भी रिक्वायरमेंट पड़ता है वो सब सामग्री इकट्ठा किया गया है और उसको सेल किया जा रहा है ऑनलाइन अमेजन पे। ठीक है दोस्तों, जिससे कि बच्चों को तो हेल्प मिलेगा, उसके अभिभावक को भी हेल्प मिलेगा, उसके साथ ही साथ शिक्षक को भी इस उप, इस जो इस स्कूल फॉर होम से जो उसके अंतर्गत बच्चों का सामग्री जो दिए जा रहे हैं उससे शिक्षक को भी हेल्प मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेशन में कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.